पेरिस परलंपिक पदग्भीरों के लिए इनाम की घोशना गोल्ड जीतने वाले पेरा खिलाडियों को बिलेंगे 55 लाख रुपए परलंपिक खेलों में सिल्वर जीतने वाले खिलाडियों को मिलेंगे 50 लाक रुपए वहीं ब्रॉन जीतने वाले प्राखिलाडियों को 30 लाक का इनाम इसके साथी मिक्स्ट इवेंड के वज़ेताओं को भी मिलेगा इनाम मिक्स्ट इविंट के वज़े ताउं को इनाम के तोर पर मिलेंगे साड़े बाइस लाक रुपए पैरलम्पिक गेम्स में भारत की प्रदेश्चन को खेल मंत्री माड़े ने बताया एतिहासिक लॉंस अंजलिस पैरलम्पिक में और जादा मैडल जीतने पर फोकस चन्दरपूर की सागान की लकडी से बनेगा वन्वंत्री कारले का फनिचर और पी-म की कुरसी वन्वंत्री सुधिल मुनगंटी वार ने दिली रवाना की लकडी इडिनोईडा में कल से शुरू हो रहा समीक ओन इंडिया काईकरम पी-म मोदी करेंगे समारो का शिभारम ये मोदी ने की समीक ओन इंडिया 2024 दिशाए पर आजित बैठक किया देख्षता शेपिंग दा समीक ओन्डेक्टर फ्यूचर पर हुआ मंत्र यूपी को समीक ओन्डेक्टर मेंट्रेक्शन का हब बनाने की दिशाए में सरकार का बड़ा कदम का शिभारम में AI और 6G जैसी तकनीक पर भी होगा मंत्र सामीक ओन इंडिया का शिभारम से पहले गड़नरडा पहुंचे CM योगी समारो स्थल का लिया जायजा दो दिनों तक चलेगा आयूजन गड़ी से सफर करने वालों के लिए गुड नीउस टोल प्लाजा पर अपने ही लगेगी लंबी कदार GPS सटलाइट के जरिए होगा टोल कलेक्शन 20 किलोमीटर तक कोई टैक्स नहीं गड़पती महतसफ के चौथे दिन भी भक्तों का अमड़ा हुजूम विगनहर्ता के अलग-अलग पंडालों में भक्तों ने लगाई हाजिरी मुंबई के लालबाक के राजा के जर्शन करने के लिए सुबह सुबह उमड़ी भारी भीड बड़ी संक्या भक्तों ने लिया वापा का अशिरवाद लालबाक के राजा के दर्वाद में आने वाले शुधालू अपनी खुशी के मताबिक नगद सोने चांदी का चड़ावा चड़ा रहे मुंबई में लालबाक्चा राजा के दर्वाद में पहुँचे फिलम गिनिता वरुन धवन बपा कलिया आशिरवाद भाउसाहेब रंगारी गणिश मंडल में भगवान गणिश की उतारी गई विशेश आर्ती लोगों ने लगाए जैकारे अमई में गड़पती को दर्शन करने पहुंच वी अभिनेत्री एश्वरिया बच्वन साथ में बेटी आराध्या बचन भी रही मौजून महाराष्ट्र नमदिर्मार्ण सेना के अध्यक्ष राष्ठाकर ने किये बपा के दर्शन गडपती के पंडाल में जाकर विगन हर्ता के सामने टेका मत था बंगाल की खाड़ी में किया भगवान गड़िश की परतीमा का विसर्जन वयलोर् में दी गई बपा को विदाई दोलना गाड़े के साथ गडपती के किया विसर्जन वेलोप में दिखा अद्बुद नजारा एक साथ पांचो से अधिक प्रतिमाओं का निकाला गया जुलुस महाराश्ट्र के कई शहरों में मनाई गई भगवान विश्णू के अफ्तार वरह देव की जोयनती निकाली गई शोभायात्रा मागेश्वर के प्राचीन भ्रामरी माता मंदिर में की गई विशेश पूजा तीन दिन तक चलेगा मेला सुभाय से माता के मंदिर में भारी भीड गड़वाल और कुमाओं के श्रधालूं के आस्था का केंद्र है कोट भ्रामरी माता मंदिर नंदाश्टुमी को होती है मा नंदा सुनंदा की पूजा माता भ्रामरी से जूड़ी है कई पारणिक मानताएं तीन दिन तक दूर दूर से आते हैं श्रधालू सारन पुर्वे मा शाकुंबरी देवी देशन के लिए जा रहे है श्रधालूं के दो पक्षों में हुआ विवाद डीजे की आवाज को लेकर दो पक्षों में हुई मार पी दिली के एलन जेपी अस्पताल पहुंचे मंत्री सौरभ भार्दवाज विवस्थाओं का लिया जाइजा साउथ पूरिया दोरे पर आजिस्थान के सीएम भजनलाल शर्मा सी ओल टेक्निकल हाई स्कूल का किया दने रिक्षन महाराज़्ट के डिप्टी सीए मजीद पवार का दिखा मानवीय चेहरा पुणे में सडक पर उतर कर दुरगटा में घायल हुए युवक को अस्पताल पहुंचवाने में की सहयता वियार में बीजेपी के सरस्ता अभियान की हुई शुरुआत पाइटी के प्रदेश अध्यक्ष दिलिप जैस्वाल ने किया अभियान की शुरुआत 12 सितंबर से शुरु होगा अजल आवासिय विद्याले का सत्र 18 मंडल के स्कूलों में करीब 6,000 चात्र कर रहे हैं पढ़ाई वियार में नितीश केविनेट के हुई बैठक 40 से अधिक अजन्डों पर लगी मुहर दर्भंगा एम्स को सीएम नितीश की सौगात 37.3 एकर जमीन का किया अवंटन गामीन से तुयोजना को भी मिली मंजूरी सड़क हाथसों या ट्राफिक जाम देसी समस्याओं के समाधन के लिए गुजरात पोलिस ने जारी किया हलप लाइन नमबर एक फोन कॉल से मिलेगी पूरे राजमे अतयात की सहयता अभिनेत्री सीमा मीना स्टार अलबम ओ मेरे हम्दम का ओडियो और टीजर रिलीज मौके पर निर्माता डॉक्टर निकिश जैन माधानी रहे मौजूब 36 गड़ के सुक्मा में बाट जैंसे हलात इस्थानी लोगों का पलाइन शुरूर रास्तों पर कमर तक पानी 36 गड़ की राजदानी राइपूर की सलकों का बुरा हल जल्मग नहुई सडकें राइपूर की कॉलोनियों में गुसा पानी लोगों की बढ़ी परिशानी लगतार बारिश से राइपूरों बिगड़े हलात पानी में डूबे घरों में रखे सामान बाड़ की वज़े से विबस हुए स्थानिय लोग रोज मर्रा के काम भी नहीं कर पा रहे कॉलोनी के निवासी सिवनी में भारी बारिश के बाद घरों और दुकानों में घुसा बारिश का पानी हर जग है पानी ही पानी सिन्नी में सुबह से हो रही भारी बारिश के बाद कई लागों में पानी भरा शहर के विवेकरन वाड में लोगों के घरों के सामान पानी में त्यारते दिखे लगातार हो रही बारिश से वैन गंगा नदी भी उफान पर आ गई और भीमगर बांध के च्छाय गेट खोल दिये गए हैं पसाशन की और से मदद ना बिलने पर लोगों में दिखी नाराजगी वहीं इस दौरान विधायक दिनेश राई भी कमर तक पानी में उतर का लोगों की साहता करती नज़र आए महाराज्ट के गोंदिया जिले में राद से भारी बारिश जलमख्ण हुआ शहर गोंदिया में वाग नधी पूल पर फसा एक डीजल टैंकर सोशल मीडिया पर वीडियो हुआ वाईरल मंद्य प्रदेश के मंदला में नधा नधी के बीच में फसे चार यवक दलस्तर बढ़ने से नधी में के बीच फसे यवक SDRF की टीम ने किया रस्क्यू पंदरा घंटे बाद शुरू ही केदारनाथ की पैदल यात्रा सोन प्राग हाईवे पर उसकलन होने से रुकी थी यात्रा मलवा हटाने के बाद प्रसाशन में दी अनुमती आई एमडी ने 13 सितंबर तक भारी बारिश की संभानों जताई उत्तराखन के बाद की जिलों के लिए यलो अलर्ट जारी किया गया उदम सिंग नगर और चमोली में भी औरेंज अलर्ट जारी डैरिताल चंपावाद बागेश्वर में बारिश का औरेंज अलर्ट राहूल गांधी ने कहा मैं पिये मोदी से नफरत नहीं करता मैं उनकी नजरिये से सहमत नहीं हूँ लेकिन मैं उनसे नफरत नहीं करता राहुल गांधी पर केंद्री मंची गिर्याज सिंग का पलेटवार कहा तुष्टिकरण की राज़िती करने वाले और सिखों का कतलियाम कराने वाले अब बीजेपी को दे रहे नसीहत गिर्याज सिंग ने कहा राहुल ने कांग्रिस को रसातल में पहुंचाया जबकि तीसरी बार सरकार बदाने वाले मोदी की पूरी दुनिया में बढ़ी है पूछ तेरी बार चुनाव में 99 नहीं पाड़ कर पाए 400 लिख रहे ते हमारी सरकार बनेगी 300 अना पह है 300 अना लिख देता हूं कहा गया इसलिए इस थित्रलाओ जी का जवाब नहीं हो सकता राहूल गांदी के समर्थन में आगे आए टीमसी सांसा सुचुगन सिन्हा बीजेपी के राहूल के विदेश में भारत के आंत्रिक मामले का मुद्धा उठाने पर सवाल पूछा है इसकी शुरुआत किस ने की थी सिन्हा ने मोदी के बयानों का दिया हवाला हर्याना विधानसवा चनाव में बीजेपीन प्रचार जोकी ताकत पी एम मोदी करेंगे पांच मेगा रैलियां 14 सेतंबर को पी एम मोदी हर्याना में करेंगे पहले चनावी रैली कुरुशित में जनताओ करेंगे स्तंबोधित दुरुक्षित से लाडवा विधानसावा से हर्याणा के सियम सेंदिने भरा पर्षा केंद्री मंत्री खटर समेथ बीजेपी के कई वर्ष्ट ने ता हुए शामिल हर्याणा चुनाफ से पहले बीजेपी को तगड़ा जटका पूर्वे मंत्री शत्रपाल सिंग ने बीजेपी शोड़कर आवानी पार्ठी जोईन की सियासी मैदान में उत्रा नूह इंसा कारोपी बेटू बजरंगी बतर नदली उमीद्वार फरीदावाद सीट से किया नॉमिनिशन हर्याणा में बीजेपी की दूसरी लिस्ट जारी 21 उमीदवारों में दो मुस्लिम चेहरों पर को भी मिला तिकट जुलाना से विनिश के खिलाफ कैप्टन योगिश को उतारा सूची में दो मंत्रियों का पत्ता साफ अरिरणा चुनाव में आवनी पैठी जारी की दूसरी सूची एकुल नौ मीदवारों का एलान अब तक खुल 29 प्रत्याशियों के नाम पर लगी मुहर कॉंग्रिस में जाने के एटकलों को बजन गयक कनहिया मितल ने किया खारिज बोले राम के थे राम के रहेंगे रोड़ा में बी एस फाई जी दिनिश कुमार बूरा ने गंड़ो का किया दौरा आगामी जम्मुकर्श्य विदानसवा चुनाव के मदे नजर सुरक्ष्य ववस्था की समिक शाकी बीजेपी ने दिल्ली में के जिवाल सरकार को बरखास्थ करने की मांग की वीजेपी विदायकों ने राश्च्पती को लिखा खत दिल्ली में बीजेपी विधायकोंने राश्टपती साशन लगाने की मांग की इसीम के जिवाल के जेल में रहने से कानुन दवस्था बिगड़ने का दिया हवाला बीजेपी विधायकोंने के ग्यापन को राश्टपती ने ग्रिमिन तौला को भीजा खत्मे दिल्ली में सम्वेधानिक संकट का किया जिक्र दिल्ली बीजेपी के नेता विजेंदर गुपता का आरोब दिल्ली में जेल से चल रही है आम आदमी पाटी की सरकार यूपी के बहराईच में भेडियों की दैश्ट से परिशान ग्राविणों के लिए राहत की ख़बर लोगों पर हमला करने वाले एक और भेडियों को फॉरस्ट ने पकला आरजवी कर अस्पताल के पूर प्रिंसिपल संदीप गोश की 23 सितंबर तक बढ़ी नियाई खेरासत वित्ती अनिमित्ता मामले में सीब्याई ने किया था कि रफ्तार खुलकाता कांट को लेकर विरोध्य प्रदेशन का दौर ज़ारी काम पर नहीं लोटे जूने डॉक्टर नियाई की मांग को लेकर स्वास्ती वफन तक जूने डॉक्टरों का मार्ज सुप्रीम कौट ने दी थी शाम पांच बिर तक जूटी जॉइन करने की डेडलाइन आरजवी का रस्पताल के डॉक्टरों ने रखी पाँच मांग, डॉक्टरों की मांग में बंगाल के स्वास्ते सचेव और खोलकाता पोलिस चीफ का स्तीफा शामिल पोलिस में स्वास्थे ववन के सामने रोका डॉक्टरों कमार्ज पूरे लाके मिर्खी की बैरी कैडी मनिपूर में शांती भाल की कोशिश जारी राज में 15 सितंबर तक इंटरेट सेवा बंद मनिपूर में आरेफ की फोर्स तैनाथ प्रदर्शन कारियों ने जाम की सड़के विंफॉल इंस्ट विंफॉल वेस्ट और थॉबल में पसाचन लगाया कर फ्यू छात्रों के संगठन ने सी आर पिएफ के काफिले पर किया पसराओ मनिपूर इंसाखो लेकर केंद्रो रैजी सरकार का द्रक्ष का निशाना सिफ सेना और धबगुट की नेता प्रेंगर चतरवेदी बोली सरकार को नहीं है मनिपूर की परवा यूपी सिक्षक भरती मामने मायवती का या ट्वीट बोली आरक्षिद वर्गी के अब भैरतियों के साथ ना हो अन्याए उन्हें अपने सम्विदानिक हक जरूर मिलने चाहिए लखनों में सिक्षक भरती के अब भैरतियों के ने किया प्रदर्शन डिप्टी सीम के शितल साथ मौरा के घर का किया गेराव बादलन जमीन के मौफ्जी विजली पानी और सड़क के चोरी करंड की मांग को लेकर धरने पर बैठे किसान बीके यू का मिला साथ किसानों ने अपनी मांग को लेकर प्राग कि नौ सुत्रे गयापन लेने के वाद माने किसान खत्म किया अंदोलन